हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC channel में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले एक और बहुत बड़ी Breaking News के बारे में। देखिए, कोई भी खबर सामने आती है ना, वो किसी पर्टिकुलर कंपनी के लिए, ग्रुप के लिए पॉजिटिव खबर होती है एंड साइमल्टेनियसली उसी वक्त किसी के लिए वो नेगेटिव खबर भी साबित यहाँ पे हो जाती है। सो खबर क्या है वो मैं आपके सामने रखूंगा एंड उसी के साथ साथ पॉजिटिव किसके लिए एंड नेगेटिव किसके लिए है वो भी मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे ज़रूर रखने वाला हूँ। अगेन कहना चाहूँगा, ये वीडियो कोई रिकमेंडेशन वाला वीडियो नहीं है, आपको न्यूज़ पता होनी चाहिए, न्यूज़ के चलते कौन-कौन से मतलब खबरों का इस मतलब इम्पैक्ट कौन से कंपनी के ऊपर पॉजिटिव होता है, नेगेटिव होता है, ये सारी चीज़ें हम लोग को समझ में यहाँ पे आनी चाहिए। प्रॉब्लम क्या होता है, हम लोग न्यूज़ जब भी आ जाते हैं हम एक ही साइड की चीज़ें देखते हैं कि किसको पॉजिटिव इंपैक्ट यहाँ पे पड़ेगा करके। तो ऐसा भी नहीं है दोस्तों, पॉजिटिव भी पड़ता है इंपैक्ट एंड नेगेटिव भी पड़ता है, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें देखने को यहाँ पे आनी चाहिए। बेसिकली अगर हम लोग बात करें ना दोस्तों, अभी ये जो खबर है वो किससे रिलेटेड है, तो रॉ मटेरियल से रिलेटेड, कि रॉ मटेरियल के जो दाम रहेंगे वो हम लोग को नीचे घटते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। अभी रॉ मटेरियल के दाम घटेंगे तो जो कंपनियाँ वो रॉ मटेरियल खरीद कर प्रोडक्ट्स बनाती है, फिनिश गुड्स बनाती है, उनके लिए तो अच्छी खबर है। बट देखिए, कुछ कंपनीज के लिए रॉ मटेरियल ही उनका फिनिश प्रोडक्ट होता है, तो उनके लिए तो बुरी खबर है। अ-, अभी ये जो चीज़ मैंने बोली है, ठीक है, उसको समझने के लिए एक एग्जांपल देना चाहूँगा। जैसे कि आप एग्जांपल ले लो मिल्क का, ठीक है। अभी दूध की अगर हम लोग बात करें, फॉर एग्जाम्पल मिल्क से रिलेटेड कोई खबर नहीं है। सो मान लीजिए कि अगर दूध के दाम गिर जाते हैं तो जो दूध बेचने वाला है, ठीक है, तो वो तो नाराज़ हो जाएगा। पहले दस रुपया मिलते थे, अभी आठ रुपया मिल रहा है। बट दूध खरीद कर जो इससे फिनिश प्रोडक्ट्स में कन्वर्ट करता था वो तो खुश हो जाएगा। जैसे कि चॉकलेट की अगर हम लोग बात करें, मिठाई वाले की बात करें, तो ये चीज़ें हम लोग को समझ में यहाँ पे आनी चाहिए। तो ऐसा ही कुछ अभी हम लोग को इस वीडियो में देखने को मिलने वाला है। एंड दोस्तों वो चीज़ है सोडा ऐश। यस दोस्तों, सोडा ऐश की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो इसके दाम हम लोग को लगातार यहाँ पे कम होते ही जा रहे हैं, होते ही जा रहे हैं एंड रुकने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। एंड अगर मैं आपको बताना चाहूँगा, लगभग लगभग अभी डेढ़ साल होने को आ जाएगा ऑलमोस्ट इस कम मतलब सोडा ऐश के जो दाम पहले थे वो सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ ऐसा उसका जो ग्राफ है वो नीचे ही जा रहा है। मतलब गोल्ड कैसे ऊपर भागता है, वैसे इसकी अगर हम लोग ग्राफ की बात करें, सोडा ऐश के प्राइसेस देख लेना, लगातार हम लोग को नीचे जाते हुए देखने को मिल रहे हैं। अभी कॉमन सेंस वाली बात है, जो कंपनियां सोडा ऐश बनाती होंगी, इसके साथ डील करते होंगे, ऑब्वियसली केमिकल कंपनीज का ये तो काम है, तो उनके लिए तो ये बुरी खबर हो गई। एंड जो इन चीज़ों को खरीद कर आगे इस्तेमाल करते होंगे उनके लिए तो पॉजिटिव खबर है। तो यही चीज़ को अभी हम लोग को यहाँ पे समझना है। तो कौन सी कंपनी ऐसी है जिनके लिए फ़ायदेमंद चीज़ साबित होगी? तो दोस्तों सोडा ऐश का इस्तेमाल कहाँ पे होता है? यस, ग्लास से रिलेटेड जो काम करने वाली कंपनियाँ होती है वो ज़्यादा हम लोग को खुश होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगी कि बहुत अच्छी बात है और प्राइस यहाँ पे गिरने दो। Then अगर हम लोग बात करेंगे तो डिटर्जेंट, राइट, जो आप कपड़े में इस्तेमाल करते हैं कि नहीं, डिटर्जेंट की अगर हम लोग बात करें, यस दैट्स इट. सो उसमें भी अगर हम लोग बात करें तो सोडा ऐश का यहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है। सो जो डिटर्जेंट बनाने वाली कंपनी है उनको सोडा ऐश खरीदना पड़ता है, वो तो चाहेंगे और प्राइस नीचे गिरे, तो इनके ऑटोमेटिकली मार्जिन यहाँ पे सुधर, सुधर जाते हैं, एक्सपेंसेस यहाँ पे घट जाते हैं, प्रॉफिटेबिलिटी निखर जाती है एंड ईपीएस निखर जाता है, तो ऑटोमेटिकली शेयर के प्राइस में भी हम लोग को अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल जाता है। सो इसी लॉजिक के चलते अभी हम लोग को यहाँ पे क्या करना है, इन कंपनीज को स्टडी करना है। बट सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आप बोल रहे हो कि प्राइजेस लगातार गिर रहे हैं, पंद्रह महीने से प्राइस यहाँ पे गिर रहे हैं, तो हुआ क्या है एग्जैक्टली? तो दोस्तों बहुत ही सिंपल सी बात है, किसी भी प्रोडक्ट या फिर सर्विसेज के प्राइस ऊपर नीचे क्यों होते हैं, एक ही चीज़ के चलते, डिमांड एंड सप्लाई। बहुत सिंपल सी बात है, ठीक है। एंड खास करके दोस्तों सप्लाई की अगर हम लोग बात करें, अगर सप्लाई में अगर हम लोग को यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा बढ़ोतरी देखने को मिल गई तो ऑटोमेटिकली वो जो प्रोडक्ट रहता है या फिर सर्विसेज रहते हैं उसके प्राइस ड्रॉप हो जाती है। इसीलिए क्रूड ऑयल आप लोगों ने देखा होगा, उसका क्या किया जाता है, सप्लाई हमेशा कम किया जाता है, रिस्ट्रिक्ट किया जाता है। अभी ओपेक प्लस ने क्या किया लिया, यस, और 10 लाख बैरल प्रतिदिन के हिसाब से उन्होंने प्रोडक्शन कट कर दिया, तो इसके, इसके चलते क्या होता है, प्राइस बढ़ जाती है। सो, अभी यहाँ पे क्या हो गया, सोडा ऐश की अगर हम लोग बात करें, जो कंट्री सोडा ऐश से रिलेटेड प्रोडक्शन करती है, यहाँ पे बिजनेस करती है, उनका जो सोडा ऐश उन्होंने बनाया वो बहुत ज़्यादा बड़ी मात्रा में बनाया। अभी इतना अगर आप सप्लाई करोगे तो ऑटोमेटिकली प्राइस तो नीचे ही आएगा ना। तो इसी चीज़ के चलते बहुत सारी कंपनियां परेशान होते हुए देखने को मिल रही है। सो, अभी हम लोग यहाँ पे बात करेंगे कौन सी ऐसी कंपनियां हैं जिनको इस चीज़ का चलते नुकसान उठाना पड़ रहा है कई टाइम तक। तो पहली कंपनी है दोस्तों बहुत ही popular Tata chemicals. Yes, soda ash से रिलेटेड जब भी न्यूज़ सामने आ जाती है मेरे आंखों के सामने तो पहला टाटा केमिकल ही फ्लैश यहाँ पे हो जाता है। सो, इसका अर्थ ये नहीं कि टाटा केमिकल बर्बाद हो गया करके, बट येस इस चीज़ के चलते टाटा केमिकल में हम लोग को बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने को मिलती है एंड खास करके डाउन साइड वॉलेटिलिटी ज़्यादा देखने को यहाँ पे मिल जाती है, क्योंकि ये सोडा ऐश से रिलेटेड ही कंपनी काम करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है एंड लगातार यहाँ पे पंद्रह महीने से इनको दिक्कतें देखने को मिल रही है। तो इसके चलते जो इनके बीच के शेयर प्राइस भी बहुत अच्छे खासे भागे थे वो वापस नीचे आ गए। मतलब अगर आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये देखिए वापस हम लोग को नीचे आते हुए देखने को यहाँ पे मिले हैं। तो इसीलिए टाटा केमिकल की बात करें, इनको यहाँ पे बहुत ज़्यादा दिक्कतें होगी। अगर आप इनका पीएनएल भी देखोगे तो थोड़ा सा 800, 1000, 1200, 2700, फिर वापस 1300, फिर वापस 1200, 2700, इसी रेंज में हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो थोड़ा सा अगर सोडा प्राइस के ऐश के जो प्राइस है, ठीक है, अगर उसमें स्टेबिलिटी आती है एंड अगर वो ऊपर चले जाते हैं तब जाके टाटा केमिकल को एक कंसिस्टेंटली फ़ायदा यहाँ पे होते हुए देखने को मिल जाएगा। तब तक के लिए देखा गया तो इस कंपनी को बार बार नुकसान यहाँ पे हो रहा है। देन अगर देखा गया तो G H C L limited, अभी G H C L limited ये कंपनी क्या काम करती है, तो क्लियर कट लिखा हुआ है manufacturing of soda ash and home textile की में भी यहाँ पे एंगेज है। सो सोडा ऐश अगर बनाती है, जैसे कि आपको बताइए, अगर सोडा ऐश बनता है फॉर एग्जांपल ऐसा ही बोल रहा है, सौ रुपये में बिकता है, अभी उसके प्राइस का कम ही हो रहे हैं, नाइन्टी हो गया, फिर उसके बाद एटी फाइव हो गया, अभी और कम होकर एटी आ गया, तो ऑब्वियसली कंपनी के रेवेन्यूज भी घटेंगे एंड एक्सपेंसेस यूजुअली देखा गया तो कुछ हद तक फिक्स ही होते हैं। तो फिक्स एक्सपेंसेस एंड नीचे नीचे जाने वाले रेवेन्यूज कंपनी के प्रॉफिटेबिलिटी को इंपैक्ट करते हैं, कंपनी घाटे में भी जा सकती है। तो इसीलिए GHCL की भी अगर हम लोग बात करें, ऊपर से छोटी कंपनी स्मॉल कैप टाइप, तो इसलिए इन कंपनीज को भी नुकसान ज़्यादा यहाँ पे हो सकता है। GHCL के बाद और कौन सी कंपनी है, DCW।
ये भी कंपनी अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, सोडा ऐश से रिलेटेड ही हम लोग को इनका भी बिजनेस देखने को यहाँ पे मिल जाता है। ये भी एक micro cap small cap type की यहाँ पे कंपनी है। सो ये खास करके सोडा ऐश से रिलेटेड जितने भी कंपनियां काम करती है उनके लिए थोड़ा सा टफ टाइम है, हम लोग ऐसा यहाँ पे बोल सकते हैं। अभी आ जाते हैं सेकेंड चैप्टर के ऊपर, मतलब कौन से ऐसी कंपनी है जिनको इन खबर का अच्छा खासा फ़ायदा होगा, मतलब इनके लिए ये रॉ मटेरियल है सोडा ऐश, तो वो तो चाहेंगे गिरते जाने दो और गिरते जाने दो और गिरते जाने दो, हमें तो मस्त यहाँ पे सोडा ऐश सस्ते दाम में यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। तो इनके बहुत ही अच्छे खासे नंबर्स यहाँ पे आने वाले समय में सुधरते हुए भी देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। सो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि डिटर्जेंट वाली कंपनी है, ग्लास से जुड़ी हुई जो कंपनी है उनको फ़ायदा होगा। तो डिटर्जेंट मतलब कौन सा, एच यू एल। अभी एच यू एल देखा गया तो सिर्फ डिटर्जेंट के चलते इसको फ़ायदा होगा तो ऐसा नहीं होगा। अभी एच यू एल में देखा गया तो डिटर्जेंट तो सिर्फ इनका एक वन ऑफ द पार्ट हुआ। अभी एच यू एल में तो कितने सारे प्रोडक्ट्स देखने को मिल जाते हैं, बहुत बड़ा ये एफ एम सी जी का हाथी है, ठीक है। बट स्टिल अगर हम लोग यहाँ पे बात करें सर्फ एक्सेल की बात करें तो उसमें एच यू एल को इस चीज़ का डेफिनेटली यहाँ पे बेनिफिट मिलते हुए देखने को आप लोगों को यहाँ पे मिल सकता है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो ज्योति लैब्स, ज्योति लैब्स की अगर हम लोग बात करें तो इनके कुछ प्रोडक्ट्स आप लोगों को ज़रूर यहाँ पे पता होंगे। अगर कुछ एग्जांपल मैं आपके सामने रख दूँ तो उजाला तो आप लोगों को पता ही है, राइट, डिटर्जेंट से रिलेटेड। देन उसी के साथ साथ अगर हम लोग हेनको की बात करें, राइट, ये भी अल्टीमेटली हम लोग को ज्योति लैब्स का ही प्रोडक्ट देखने को मिल जाता है। देन उसी के साथ साथ मिस्टर वाइट की बात करें, ठीक है, तो ये डिटर्जेंट वाले जितने भी कंपनीज है दोस्तों, इनको यहाँ पे हम लोग को अच्छा खासा फ़ायदा मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। सो चाहो तो इसको भी स्टडी कर सकते हो। देखिए मैं अगेन कह रहा हूँ, जो भी खबर आती है, ट्रेडिंग एक अलग बात होती है, इन्वेस्टमेंट एक अलग बात होती है। सो ये भी चीज़ आप लोगों को अच्छे तरीके से बाइफर्केट करना यहाँ पे आना चाहिए। ऑलरेडी मैं मल्टीपल टाइम आपको कवर यहाँ पे करके बता चुका हूँ। अभी ज्योति लैब्स की बात करें तो आप देख सकते हैं कंपनी में वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा होती है एंड जितना रिटर्न बनना चाहिए उतना ईजिली बनते हुए देखने को नहीं मिलता है। देन अगर हम लोग बात करेंगे एक बहुत बड़ा हाथी, इंटरनेशनल लेवल का हाथी पी जी एच एच, ये प्राइस के हिसाब से मैं हाथी नहीं बोल रहा हूँ, एक्चुअल में ये कंपनी बहुत बड़ी है इंटरनेशनल लेवल पे भी अगर हम लोग बात करें तो शायद से न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में भी आपको ये कंपनी देखने को मिल जाएगी। सो पी जी एच एच की बात करें तो आप सभी लोगों को पता है ये भी कंपनी में बहुत सारे बड़े-बड़े प्रोडक्ट्स हम लोग को देखने को मिल जाते हैं, डिटर्जेंट के साथ ये भी कंपनियां काम करती है, तो इनको भी अच्छा खासा फ़ायदा होगा सोडा ऐश के प्राइस में यहाँ पे गिरावट होने से। देन अगर हम लोग बात करेंगे ए जी आई ग्रीन पैक, अभी ये जो कंपनी है जो कि आप सभी लोगों को पता है ग्लास से रिलेटेड हम लोग को काम करते हुए देखने को मिल जाती है एंड शायद से आज के दिन ये दस साढ़े दस परसेंट यहाँ पे भागा है, वो इसी खबर के चलते हम लोग को एंजॉय करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो ये कंपनी क्या करती है, ग्लास के जो बॉटल्स होती है दोस्तों, जो कंटेनर्स हम लोग को देखने को मिल जाती है, यस, वो बनाने से रिलेटेड हम लोग को जो पैकेजिंग प्रोडक्ट्स जो रहते हैं ना, उससे रिलेटेड ये कंपनी यहाँ पे काम करती है। अगर आप इन कंपनीज के वेबसाइट के ऊपर जाओगे ना तो आप देख सकते हैं, देखिए इस प्रकार के जो बॉटल्स है। चलो मैं आपको एक होमवर्क देता हूँ, बहुत ही सिंपल है, मुझे नहीं लगता कि कोई टफ है करके।
ये जो बॉटल्स आपको देखने को मिल रहे हैं ना, कौन सी कंपनी ऐसी है जो कि इन कंपनीज के बॉटल का इस्तेमाल करती है, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर यहाँ पे बता देना। बहुत ही पॉपुलर है दोस्तों, बहुत ही पॉपुलर है, एकदम सिंपल है, क्योंकि मैक्सिमम इन्हीं के ओर से सारी चीज़ें खरीदी यहाँ पे जाती है। सो ज़रूर एजीआई की अगर हम लोग बात करें तो इनको अच्छा खासा फ़ायदा हम लोग को होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। देन अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो बोरोसिल, बोरोसिल की अगर हम लोग बात करें, बोरोसिल लिमिटेड की बात हो रही है दोस्तों, बोरोसिल रिन्यूएबल की बात नहीं हो रही है। बहुत सारे लोग जल्दबाजी करते हैं, जो कि आप देख सकते हैं लिमिटेड की बात हो रही है। तो ये भी कंपनी ग्लासेस से रिलेटेड काम करते हुए देखने को मिल जाती है। तो इन कंपनीज को इन खबर का हम लोग को अच्छा खासा फायदा होते हुए देखने को मिल सकता है। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our video. तब तक के लिए बाय बाय।